देखो प्रायोरिटी टेबल को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर लेता हूं, एक ही साथ में दिखाऊंगा, कंजस्टेड हो जाएगा। तो यहां पे आप साथ साथ लिखते रहना इसको, याद भी क्लास में काफी कुछ याद हो जाएगा, काफी कुछ याद हो जाएगा। और फिर इसको अप्लाई करते हैं, यूज करते हैं इसका। तो यार देखो Seniority Table का यूज तब आता है जब हमारे पास मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। मल्टीपल है तो भाई कौन सा हमारा मेन है, कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट है, वो इसके थ्रू पता लगता है। अब क्या होता है कि जो इसमें जो मेन फंक्शनल ग्रुप है उसके लिए हम यूज करते हैं टू डिग्री सफिक्स, अगर वो जो प्रिंसिपल है। लेकिन अगर दूसरा, जैसे मैं एग्जांपल आपको यहां पे एक दे देता हूं, जैसे कि यहां पे ये COOH है और यहां पे हमारे पास OH है। अब यहां पे हमारे पास दो फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, एक एसिड है कार्बोक्सिलिक एसिड और एक हमारे पास क्या है, अल्कोहल। अब अगर मैं बात करूं तो भाई यहां पे प्रायोरिटी ऑर्डर के हिसाब से कौन जीतता है, एसिड। कौन जीतता है, एसिड। अब भाई एसिड हमारा मेन ग्रुप है, तो ये जो हुआ ना, ये एक तरह से इससे अब इसकी उपाधि छीन ली गई। अब ये फंक्शनल ग्रुप नहीं कहलाएगा, ये क्या कहलाएगा, लोकेंट। वैसे फंक्शनल ग्रुप ये है, लेकिन now it will be treated like a locant, मतलब उपाधि छीन ली गई एक तरह से। तो अब ये इसमें और लोकेंट में कोई फर्क नहीं रहा, मतलब अब जब नंबरिंग भी करोगे तो इसकी कोई प्रायोरिटी नहीं है। जैसे मिथाइल होता है, इथाइल होता है, ब्रोमो आयोडो, वैसा ही क्या हो गया, OH हो गया। तो अब इसको हम लोकेंट, अगर ये लोकेंट हो गया तो लोकेंट्स के लिए हम क्या यूज करते हैं, प्रीफिक्स। क्या यूज करते हैं, प्रीफिक्स, वो भी टू डिग्री प्रीफिक्स। तो भाई यहां पे अगर हम बात करें तो अगर वो मेन फंक्शनल ग्रुप है तो उसके लिए सफिक्स होगा, और अगर वो लोकेंट है तो उसके लिए प्रीफिक्स होगा। तो ये यहां पे बता रखा है आपको कि क्या क्या होगा। COOH जो होता है, फिर याद करने का फंडा ही बताऊंगा आपको मैं ये क्या क्या होता है। सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड और फिर क्या होता है, सल्फोनिक एसिड। ठीक है, याद करने का एंड में ही बताऊंगा, साथ साथ बताऊंगा तो मिक्स हो जाएगा। तो यहां पे जो होता है सभी को पता है, सभी जानते हो ऑलरेडी, क्या होता है, ओइक एसिड। बोलो सभी, सभी बोलो भाई, है ना, सभी साथ साथ बोलेंगे तो सही रहेगा, याद हो जाएगा क्लास में ही। तरीके होते हैं लिख के देखना, बोलना, इन सबसे दिमाग में मेमोरी जो है बेटर हो जाती है। यही तो होता है, यही तो फंडा होता है। ठीक है, हाँ जी। अब इसके बाद SO3H, इसके, अरे बोलो, सल्फोनिक एसिड, इसके लिए यूज किया जाता है सल्फोनिक एसिड। सल्फोनिक एसिड इसके लिए यूज किया जाता है। अच्छा, ये क्या है, एनहाइड्राइड। वैसे ओइक एनहाइड्राइड बोलते हैं क्योंकि एसिड के लिए ओइक आता है ना लास्ट में, तो यहां पे आएगा ओइक, जैसे इथेनोइक है ना, इथेनोइक और ये सब है, तो इसमें ओइक और उसके बाद क्या आ रहा है, एनहाइड्राइड। ठीक है भाई, लिखते रहना साथ साथ, है ना, फिर बाद में ये नहीं कि आराम आराम से फिर एंजॉय करोगे, साथ साथ करते रहना होगा।
प्रीफिक्स इसके बाद बता देंगे बाद में, क्योंकि सारे मिक्स हो जाएंगे नहीं तो कब क्या, पहले एक बार ये देख लेते हैं फिर वो देख लेंगे। एस्टर की अगर बात करते हैं तो एस्टर के लिए यूज किया जाता है O8, एस्टर के लिए उपयोग किया जाता है O8, इथेनोएट, प्रोपेनोएट, इस तरीके से होता है। आ, इसके लिए अगर हम बात करें तो इसके लिए यूज किया जाता है oil chloride, O L, O Y L, oil chloride. इसके लिए सी ओ एन एच टू के लिए अमाइड, अमाइड का उपयोग किया जाता है। इसके लिए ऐसे फील आती है, सी एन आती है साइनाइड, है ना, फील, लेकिन फील से लाइफ चलती नहीं ना, असलियत कुछ और होती है। इसके लिए यूज होता है नाइट्राइल, क्या यूज होता है, नाइट्राइल, है ना। फील तो एकदम बोलता मन, मन करता है इसको साइनाइड बोलने का, क्योंकि मतलब, और ये होता है इसी जैसा, ये सी एन है, ये क्या एनसी है, आइसोनाइट्राइल, आइसोनाइट्राइल, आइसोनाइट्राइल। हाँ भाई, अब देखो इससे आगे अगर हम बात करते हैं तो यहां पे आ जाता है सीएचओ। सीएचओ के बारे में अगर हम बात करें तो इसका जो रहता है क्या रहता है, अल, याद आया, अल, अल रहता है, ठीक है। अब इसके बाद टेन, एल्डिहाइड के बाद हमारे पास रहता है कीटोन, इसमें दोनों तरफ कार्बन होता है, दोनों तरफ क्या होता है, कार्बन। तो भाई इसके लिए क्या आता है, ओन। तो ये बताओ ज्यादातर तो आपको पता ही है, एक आधे ही थोड़े एक्स्ट्रा होंगे, है ना। अब इसके बाद अगर ग्यारहवां नंबर देखें तो भाई इसके बाद आएगा बेवड़ों की आन बान और शान, अल्कोहल। तो यहां पे आएगा अल्कोहल, अल्कोहल सॉरी जोश में आ गया था, यहां पे OH है, यहां पे क्या आएगा इसके लिए, ओल, क्या आएगा, ओल। अब इसके बाद अब ये बताओ OH के बाद आता है SH, ठीक है, इसके लिए यूज किया जाता है थायोल, थायोल, ठीक है, THI लग जाता है। बस इसके बाद यहां तक ही ध्यान रखना होता है। इसके बाद NH2, NH2 last में आ रहा है, NH2 के लिए यूज किया जाता है अमाइन। तो ये बताओ ज्यादातर तो अगर आप देखो तो ज्यादातर तो पता ही है, यानी थोड़ा ध्यान अब प्रीफिक्स पे बात आएगी, सफिक्स तो अपन ने देख लिया, तो सफिक्स ज्यादातर आपको क्लियर ही होंगे कि क्या है, अल, ओन, ओल, ये ठीक है। और पता है इनको ये नहीं कि सारे का सारे क्रैम कर लो, यूज कर करके क्वेश्चन करो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पता है यूज करते जाओगे और उसके बाद आपको याद होता जाएगा नेचुरली, तो टेंशन नहीं लेने का कि सारे याद नहीं हो रहे, क्या नहीं हो रहा। अभी तो वैसे प्रीफिक्स आएंगे, मेन तो प्रीफिक्स है, मतलब मेन तो क्या, मतलब उसमें थोड़ा सोचने वाली बात होती है कुछ कुछ में, बाकी सब तो चिल है लेकिन कुछ में रहता है। अच्छा टाइमिंग अभी आपको कब, अ, 1:15 तक का दिया है, 1:30 तक का, 1:15 तक का दिया हुआ है, चलो देखते हैं।
हाँ जी, तो यार अब देखो याद करने का फंडा बता रहा हूं। याद करना मतलब seniority में कौन ऊपर कौन नीचे, तो बहुत आसान सा फंडा है, ठीक है, खुद से बनाया हुआ है। क्योंकि जब मैंने देखा तो मैंने कहा यार कुछ तो इसका लॉजिक होगा, कुछ तो फंडा होगा, मतलब आईपीएससी वाले पागल तो है नहीं। तो उन्होंने जब इसको बनाया तो कुछ तो लॉजिक रहा होगा कि पहले एसिड को रखा फिर इसको रखा। तो मैंने जो समझा उसके हिसाब से जो ऑब्जर्वेशन है वो मैं आपको बता रहा हूं। देखो सबसे पहले पेरेंट्स होते हैं और पेरेंट्स के बाद कौन आते हैं, फिर बच्चे आते हैं, है ना, नॉर्मली। तो यहाँ पे पेरेंट्स और उसके बाद क्या आते हैं, बच्चे आते हैं। अब पेरेंट्स में यहाँ पे सबसे पहले कौन, एसिड। कौन सा एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड। अब समझ के देखना। दूसरा पेरेंट कौन, सल्फोनिक। अब कार्बोक्सिलिक ऊपर क्यों, तो आप वैसे इसको ध्यान ही ऐसे रख सकते हो कि भाई कार्बन ऑर्गेनिक का एक तरह से राजा है, ऑर्गेनिक पूरी किस पे डिपेंडेंट है, कार्बन पे, तो भाई कार्बोक्सिलिक तो पहले आएगा ना यार, उसके बाद क्या आएगा, सल्फोनिक। अब एसिड के बाद बच्चे, यानी एसिड के डेरिवेटिव। अब क्या आएंगे, एसिड के डेरिवेटिव। डेरिवेटिव का मतलब ही उसी से बने हुए, बिल्कुल लॉजिकल सी बात है। अब एसिड डेरिवेटिव में सबसे पहले सबसे बड़ा बच्चा कौन होगा, एनहाइड्राइड। ठीक है, थोड़ा सीक्वेंस बन रहा है। अब हम एनहाइड्राइड के बाद अगर बात करते हैं तो क्या आता है, एस्टर। ठीक है, क्योंकि एनहाइड्राइड का एक तरह से थोड़ा छोटा फॉर्म है, वहां पे भी सीओओ सीओ है और यहाँ पे सीओओ के बाद आर आ जाता है, मतलब इथाइल मिथाइल वैसा हो जाता है। तो यहाँ पे एस्टर के बाद, इसके बाद क्या आएगा, एस्टर। एस्टर के बाद फिर क्या आएगा, एसिड क्लोराइड। एसिड हैलाइड बोल सकते हैं in general, not just chloride, acid halide, है ना। एसिड हैलाइड के <coughs> क्योंकि सीएल के अलावा कोई और भी तो हो सकता है। अब उसके बाद नेक्स्ट बताओ, इसमें तो ऐसे लिखा ही हुआ है पर सोच के देखो, क्योंकि देखो सीएल में एक बार सीएल से कंपेयर करते हैं, क्लोरीन और नाइट्रोजन में बड़ा साइज किसका होता है, क्लोरीन का। तो याद करने का तरीका बता रहा हूं कि क्लोरीन के बाद फिर नाइट्रोजन और छोटा हो गया, तो फिर हमारे पास कौन सा आया, अमाइड। क्या आया, एसिड डेरिवेटिव खत्म। अब एसिड डेरिवेटिव्स के बाद आएंगे ट्रिपल बॉन्डेड Functional Groups. क्या आएंगे, ट्रिपल बॉन्डेड में पहले आएगा साइनाइड, फिर क्या आएगा, आइसोसाइनाइड। कॉमनली बोलेंगे, मतलब आईपीसी के हिसाब से अलग है। तो साइनाइड पहले क्यों, क्योंकि उसमें पहले क्या है, कार्बन, और वहां पहले क्या है, नाइट्रोजन। तो लॉजिकल सी बात है। तो पहले एसिड, फिर एसिड डेरिवेटिव, और फिर क्या आया, नाइट नहीं, ट्रिपल बॉन्डेड का बाद। ट्रिपल बॉन्डेड के बाद अब आ रहा है डबल बॉन्डेड। लेकिन डबल बॉन्डेड में एल्कीन एल्काइन को इनके अंदर कंसीडर मत करना, वो अलग है, वो तो इनके नीचे ही है। तो डबल बॉन्डेड में हमारे पास दो ही ग्रुप है जो हमें ध्यान देने हैं, कौन से वाला, aldehyde and ketone. Aldehyde ketone में पहले आ रहा है एल्डिहाइड, फिर कौन सा आ रहा है, कीटोन। याद रखना आसान है, एल्डिहाइड ए से शुरू होता है, कीटोन के से शुरू होता है, ए बिफोर के।
तो एल्डिहाइड आएगा, फिर कौन सा आएगा? कीटोन। एल्डिहाइड कीटोन में वैसे एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी भी ज्यादा होती है कीटोन से, तो भाई उस एंगल से भी सोच सकते हो। एल्डिहाइड कीटोन, अब डबल बॉन्डेड के बाद आएगा सिंगल बॉन्डेड। सिंगल बॉन्डेड में बेवड़ों की आन बान और शान क्या? अल्कोहल, OH आ जाएगा। OH के बाद ये बताओ ऑक्सीजन में डाउन द ग्रुप जाते हैं तो क्या आता है? सल्फर। तो OH के बाद क्या आएगा? SH, और फिर बचा क्या? NH2। हाँ भाई समझ में आया क्या? तो यहां पे आपको ओवरऑल दिख रहा होगा कि पूरा पैटर्न है। पहले एसिड, हाँ भाई बोलो सभी, पहले क्या है? एसिड में पहले कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक एसिड के बाद, उसके बाद एनहाइड्राइड, एनहाइड्राइड के बाद एस्टर, एस्टर के बाद एसिड क्लोराइड, एसिड क्लोराइड के बाद अमाइड। अब ट्रिपल बॉन्डेड, ट्रिपल बॉन्डेड में पहले क्या आएगा? साइनाइड के बाद आइसोसाइनाइड के बाद अब डबल बॉन्डेड आएगा। पहले क्या आएगा? एल्डिहाइड, एल्डिहाइड के बाद फिर बेवड़ों की आन बान और शान, अल्कोहल के बाद एसएच, एसएच मतलब थायोल, एसएच के बाद क्या आएगा? NH2। चिल, फुल माहौल। तो मतलब हर चीज में तरीके होते हैं, तो आपने भी पैटर्न ऐसे खुद भी ऑब्जर्व करो, जहां पे भी आपको डिफिकल्टी आए कभी समझने में कि भाई यार काफी कुछ याद करने का है, तो कुछ ना कुछ आपको तरीका निकाल लोगे जो करना ही होता है, है ना। ओके, अब बात आती है प्रीफिक्स के बारे में कि प्रीफिक्स किसके क्या होते हैं, ठीक है। तो यहां पे अगर हम इसकी बात करते हैं, अब लिखना शुरू कर दे <coughs> तो यहां पे अगर हम इसकी बात करें तो ये आएगा, इसका आता है कार्बोक्सी। वैसे अब सोचने वाली बात बड़ी अजीब सी है कि यार ये तो टॉप पे है, टॉप पे है तो फिर ये टॉप पे है तो ये प्रीफिक्स क्यों ही आएगा। पर कुछ क्वेश्चन है जिसमें क्या होता है, मल्टीपल कार्बोक्सिलिक एसिड आते हैं, उस स्पेशल क्वेश्चन में किसी एक को प्रीफिक्स लेना पड़ता है। तो जब सारे के सारे कई सीओएच एक साथ एक ही ग्रुप में आ, मतलब एक ही कंपाउंड में आ गए तब आता है ये, तो स्पेशल केस है, वैसे नहीं है, वैसे नॉर्मली नहीं आएगा। नेक्स्ट इसका जो होता है वो क्या होता है? सल्फो। बोलो सभी सल्फो, है ना, बोलने से इस सबसे फर्क पड़ता है, मेमोरी पे फर्क पड़ता है। तो यहां पे आ चुका है सल्फो, ठीक है। ये इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है, नॉट एप्लीकेबल, मतलब ऐसा कोई जगह नहीं आएगी जहां पे anhydride as a prefix use हो रहा है, आपके लिए ऐसा कंपाउंड आपके सामने नहीं आएगा, राइट। एस्टर जो होता है इसका केस अलग से देखेंगे, है ना। आप इसको वैसे अभी के लिए इसको छोड़ दो, है ना, इसको डायरेक्टली एनसीईआरटी से लिख लेना अभी के लिए, क्योंकि क्वेश्चन करेंगे तब मैं बताऊंगा आपको, अभी मैं बताऊंगा तो आपको समझ नहीं आएगा, क्योंकि वो क्वेश्चन के थ्रू ही समझ में आता है। क्यों? क्योंकि पता क्या है, जो ये पेरेंट चेन होती है ना, इस पेरेंट चेन को मैं एक बार वर्टिकल मान रहा हूं, है ना, पेरेंट चेन को वर्टिकल, तो यहां पे दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, या तो एस्टर कार्बन के थ्रू जुड़ा हो सकता है या एस्टर ऑक्सीजन के थ्रू भी जुड़ा हो सकता है।
अगर ये कार्बन के थ्रू जुड़ा है तो इसका नाम अलग आएगा और ऑक्सीजन के थ्रू अलग आएगा, तो वो क्वेश्चन के थ्रू ही समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, है ना। अभी लिखवा दूंगा तो कोई समझ में नहीं आएगा, बल्कि बाकी सब और भूलना शुरू कर दोगे। <clears throat> इसके बाद इसका आसान है, क्लोरोकार्बोनिल। हाँ भाई लिखो सभी इसका नाम, हाँ बोलो सभी। हाँ कार्बोनिल मतलब सी डबल बॉन्ड ओ को कार्बोनिल भी बोला जाता है। तो क्लोरो तो सी एल आई गया और साथ में सी डबल बॉन्ड ओ हो गया कार्बोनिल, तो इसका नाम हो गया क्लोरोकार्बोनिल। चलो जी बढ़िया है, है ना। अब इसके बाद नेक्स्ट CONH2, CONH2 की अगर हम बात करते हैं तो बताओ उसका क्या आएगा, किसी को पता है? इसका थोड़ा सा अलग होता है, वो तो सफिक्स होता है, इसका स्पेशल सफिक्स होता है, इसका होता है कार्बामोइल। बता देता हूं मैं आपको, इसका होता है थोड़ा अजीब सा है, कार, कार्बामोइल। लॉजिक है वैसे इसके अंदर भी। कार्ब जो आया वो आया कार्बोनिल से, ये भी ओ वाई एल दिख रहा है आपको, ये भी कार्बोनिल से आया, और ए एम कहां से आया, अमाइड से। तो कार्बोनिल प्लस अमाइड मिलके क्या हो गया, कार्बामोइल, है ना। तो बड़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीजें रहती है। इसका रहता है साइनो, सयानो बोलता हूं मैं प्यार से वैसे इसको, वैसे साइनो है, है ना, बहुत ही सयाना है ये, तो ये सयानो है, साइनो है, और ये आइसोसाइनो। इसका हम अलग से, मतलब आप एनसीईआरटी से डायरेक्ट लिख लेना, बाकी मैं तो क्वेश्चन में आपको बता दूंगा। पूछना है कुछ नहीं? वो हाथ ऐसे था ना, मुझे लगा शायद कुछ पूछना चाह रहा हो तुम। स्टे स्टे स्ट्रॉन्ग। नहीं? हाँ जी, यहां पे अगर हम बात करें तो यहां पे कई सारे, देखो यहाँ पे फंडे होते हैं, ये भी क्वेश्चन के थ्रू ही ज्यादा समझ में आएगा और कंफ्यूजिंग भी रहता है स्टूडेंट्स के लिए। तो क्वेश्चन लेंगे और उसके बेसिस पे क्वेश्चन जेईई मेन में आया भी था, अभी रिसेंटली आया था, वो क्वेश्चन भी ले लेंगे अपन। तो यहाँ पे इसके लिए एक तो टर्म यूज होता है ऑक्सो, है ना, ऑक्सो यूज हो सकता है, और भी क्या यूज हो सकता है, फॉर्माइल। पर ऐसा नहीं है कि ऑक्सो यूज कर लो या फॉर्माइल भी यूज कर लो, नहीं, डिपेंड करता है कि कहां पे ऑक्सो और कहां पे फॉर्माइल, तो वो क्वेश्चन से मैं बताऊंगा, है ना। तो ये मत समझ लेना कि दोनों यूज कर सकते हो, नहीं, ऑक्सो तब यूज करोगे, बताऊंगा क्वेश्चन के थ्रू ही बताऊंगा। नेक्स्ट की अगर बात करें <coughs> तो इसमें एक तो यूज हो सकता है कीटो, एक ऑक्सो भी हो सकता है, दोनों ही हो सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इसमें दोनों कीटो ऑक्सो में कोई भी यूज हो सकता है। और एक और तरीका है वो अलग से मैं आपको बताऊंगा। इसका तो बहुत आसान है, सभी जानते हैं, हाइड्रोक्सी। हाँ भाई हाइड्रोक्सी को जानते हो ना, हाइड्रोक्सी इसके लिए यूज करते हैं थायो, और इसके लिए अमीनो। तो ये सब तो आसान है। यानी इसमें अगर बात करें जो थोड़े से सोचने वाले आते हैं, वो एक तो ये कीटोन वगैरह वाला एल्डिहाइड कीटोन का आता है और एक एस्टर का आता है, बस यही है, बाकी सब तो चिल है, बिल्कुल आसान है, कुछ भी नहीं।